सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। बहनों, आपको बता दें कि पोषण ट्रैकर पर आप भी अगर ये गलती कर रही हैं तो सावधान हो जाइए। आप सबको सूचित करना चाहूंगा कि पोषण ट्रैकर पर अटेंडेंस के मामले में खास ध्यान रखिएगा और उससे भी बढ़कर के आंगनबाड़ी सेंटर के खोलने को लेकर के बहुत सी बहनें ये समझ रही हैं कि छुट्टियां चल रही हैं तो आंगनबाड़ी सेंटरों को खोलना जरूरी नहीं है, जबकि ऐसा नहीं है। आंगनबाड़ी सेंटर को खोलना पड़ेगा क्योंकि आंगनबाड़ी केंद्र बंद होने का आदेश अभी कहीं भी जारी नहीं हुआ, भले ही तीन से छह वर्ष के बच्चों की छुट्टियां चल रही हों। तो यहां पर जैसा कि आप देख रहे हैं, बिहार राज्य के सोनवर्षा जिले में यहां पर कार्रवाई का आदेश हो गया है। साफ शब्दों में मैं आपको कहूं तो चौदह जून को अभी अभी कल ही ये आदेश जारी हुआ है और आंगनबाड़ी बहनों से स्पष्टीकरण मांगा गया है कि पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन पर आंगनबाड़ी केंद्र नहीं खोलने के संबंध में आंगनबाड़ी बहनों से स्पष्टीकरण मांगा गया। श्रीमती नूतन कुमारी जो सेविका हैं इनसे, और साथ ही साथ श्रीमती मंजू देवी जो सेविका हैं और श्रीमती जयमाला देवी सेविका हैं, श्रीमती दाना देवी सेविका हैं, इन सभी लोगों से स्पष्टीकरण मांगा गया है कि आप पोषण ट्रैकर पर आंगनबाड़ी सेंटर को बंद क्यों दिखाती हैं, यानी खुला हुआ क्यों नहीं दिखाती। तो ऐसे में इसमें और क्या लिखा गया उसको भी सुनिएगा। उपर्युक्त विषयक प्रासंगिक पत्र के संबंध में सूचित करना है कि माह मई दो हज़ार तेईस में आपके द्वारा आंगनबाड़ी केंद्र को पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन पर नहीं खोला गया है, जबकि पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन पर आंगनबाड़ी केंद्र को खोलने के लिए बार बार निर्देशित किया गया है। उसके पश्चात भी आंगनबाड़ी बहनों पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन पर केंद्र को नहीं खोलना यह दर्शाता है कि आपके द्वारा आंगनबाड़ी केंद्र को बंद रखा जाता है, जो आपके कार्य के प्रति उदासीनता एवं स्वेच्छाचारिता का घोतक है। क्यों नहीं इस आरोप के लिए दंडात्मक कार्रवाई की जाए। अतः निर्देश दिया जाता है कि पत्र प्राप्त के चौबीस घंटे के अंदर अपना अपना स्पष्टीकरण समर्पित करें। तो चौबीस घंटे का इन बहनों को समय दिया गया है कि वो अपना स्पष्टीकरण यानी जवाब इस बारे में विभाग को सौंपें कि उन्होंने क्यों आंगनबाड़ी सेंटर को बंद रखा है, पोषण ट्रैकर पर ओपन नहीं करती हैं। और ओपन ना करना ये दर्शाता है कि आप सेंटर नहीं खोल रही हैं। तो ऐसे में आप लोगों को ध्यान देना है, चाहे यू पी हो चाहे बिहार हो, आंगनबाड़ी सेंटर को ओपन करना पड़ेगा। वहीं दूसरी तरफ आपको ले चलते हैं, एक और लेटर ऐसे ही आया है कार्यालय से जारी है सोनवर्षा से ही, और आप यहां पर देख रहे हैं इस आदेश को भी चौदह जून को वहां पर जारी किया गया। श्रीमती साइस्ता नूर खानम आंगनबाड़ी सेविका केंद्र संख्या दो सौ दस खजुराहा से आती हैं, सोनवर्षा सहरसा से पड़ता है परियोजना, और ऐसे में उन्होंने इसमें स्पष्टीकरण समर्पित करने के संबंध में है, तो इनको भी स्पष्टीकरण गया, लेकिन इनको कुछ अलग स्पष्टीकरण गया, जैसे कि विषया अंतर्गत सूचित करना है कि आपके द्वारा माह अप्रैल दो हज़ार तेईस और मई दो हज़ार तेईस का पोषाहार अभिस्रव एवं क्रय पंजी बार बार निर्देश के बावजूद अभी तक समर्पित नहीं किया गया। साथ ही पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन पर लाभुकों का आधार सत्यापन शून्य है। इससे स्पष्ट परिलक्षित होता है कि आपके द्वारा केंद्र का संचालन नहीं किया जाता है, केवल खाना पूर्ति की जाती है, जो आपके कर्तव्य के प्रति उदासीनता एवं कर्तव्यहीनता का द्योतक है। पोषाहार अभिस्रव एवं क्रय पंजी नहीं जमा करना यह दर्शाता है कि आपके द्वारा सरकारी राशि का जो है दुर्विनियोग किया गया है। क्यों नहीं इसकी राशि की वसूली की कार्रवाई की जाए। तो यहां पर तो सीधा राशि की वसूली तक हो सकती है जिसके बारे में बोला जा रहा है। तो यहां पर बोला गया है कि पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन पर लाभुकों का आधार सत्यापन जिनका भी शून्य है तो भैया उसको कर लो। अगर आधार सत्यापन नहीं करेंगे आप तो फिर दिक्कतें आपकी हो जाएंगी। और जो आपकी क्रय पंजी है उसमें भी जो है इन चीजों को अपना ध्यान रखें। तो मई महीने का पोषाहार अभिस्रव और क्रय पंजी बार बार निर्देश के बावजूद भी अभी तक वहां समर्पित नहीं की गई है। तो बहुत सारी ये दिक्कतें हैं, वरना इसी समस्या का और ज्यादा आप लोगों को बढ़ चढ़ करके रूप देखने को मिलेगा। कहीं ऐसा ना हो कि इसी जो है तरह में आपकी राशि की वसूली भी विभाग करने लग जाए। तो इन चीजों से पहले ही सावधान हो जाइए। अतः निर्देश दिया जाता है कि तथ्यात्मक स्पष्टीकरण चौबीस घंटे के अंदर समर्पित करना सुनिश्चित करें। ससमय स्पष्टीकरण का जवाब नहीं देने पर आपके केंद्र को नजदीक के केंद्र से टैग करते हुए आपके विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। तत्काल प्रभाव से स्पष्टीकरण का जवाब आने तक माह जून दो हज़ार तेईस का पोषाहार राशि स्थगित किया जाता है। तो आप देखिएगा यहां पर मई में जो ये चीजें हुई हैं, अब इसी आधार पर जून का तब तक के लिए पोषाहार राशि भी स्थगित कर दिया गया इनका। अब अगर इनका जवाब ठीक ठाक नहीं जाता है और ये जवाब अगर नहीं देती हैं तो इनका जो आंगनबाड़ी सेंटर है वो इनके केंद्र को पास के दूसरे आंगनबाड़ी सेंटर से टैग कर दिया जाएगा, यानी संबद्ध कर दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं उसका संचालन कह सकते हैं कि उनके द्वारा फिर कराया जाएगा। तो ऐसे में बहुत सारी ये दिक्कतें हैं और ये बड़ी कार्रवाइयां हैं। इनको आप शब्दों को भले ही ना समझ पा रहे हो तो आपको हल्की लग रही हो, लेकिन आप सबको इन चीजों का ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं, ये प्रदीप जी हैं, इटावा से आते हैं। इन्होंने यहां पर एक जानकारी भेजी है जो कि आप लोगों को बताना चाहेंगे। इन्होंने लिखा है कि अखिलेश अग्निहोत्री इनके मित्र हैं और साथ ही दरअसल आंगनबाड़ी बहन है वंदना अग्निहोत्री जी। तो वंदना अग्निहोत्री जी की जो बेटी हैं श्रद्धा अग्निहोत्री, तो उनका एम बी बी एस की परीक्षा में छह सौ पचास अंक पाकर के उन्होंने अपने गांव का नाम रोशन किया है, जिसके बारे में उन्होंने कहा है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता का भी मान सम्मान बढ़ाया है। तो यहां पर बहुत बहुत शुभकामनाएं ऑल इंडिया परिवार की तरफ से। और आगे चलते हैं और आपको जानकारियां देना चाहेंगे। एक बार फोटो आप बेटी की उनकी देख सकते हैं। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं ऑल इंडिया की तरफ से। आगे आप देख सकते हैं यहां पर एक और जानकारी, सरोज जी हैं और उत्तर प्रदेश के फैजाबाद से आती हैं। इनकी समस्या कुछ अलग है, जैसे कि कुछ सहायिका बहनों की है। इन्होंने कहा है, भाई नमस्ते, मैं आपका वीडियो रोज देखती हूं। आपने बताया था कि सहायिका प्रमोशन का जो ऑनलाइन आवेदन है वो पांच तारीख से बीस तारीख तक होगा। नहीं, मैंने ऐसा नहीं कहा। मैंने पांच से बीस तक जो मैंने बोला है उसको पहले ठीक से सुनिए। वो क्या है, पांच से बीस तक आपके जो सहायिका बहनें आप लोग हैं, आपका प्रमोशन होने के मामले में आपके जो रिक्त पद होंगे जिलों की परियोजनाओं में, तो उन रिक्त पदों को एक पोर्टल बनाया गया है, उस पोर्टल पर फीड किया जाएगा पांच से बीस तारीख को, ना कि सहायिका बहनें पोर्टल पर अपना ऑनलाइन आवेदन करेंगी प्रमोशन के लिए। दोनों में फर्क है, चीजों को ढंग से सुना करो, समझा करो, बहुत अच्छे तरीके से समझाते हैं। अब खबरें ही अगर ना देखता हो कोई पूरी ढंग से तो बात अलग है, और इनके केस में भी ऐसा ही है, वरना अगर इन्होंने ठीक से सुना होता तो ये भी समझ गई होती। पांच से बीस तारीख तक अधिकारियों के द्वारा क्या किया जाएगा कि वहां पर फीडिंग की जाएंगी पोर्टल पर, और कौन सी फीडिंग, रिक्त पदों का विवरण, यानी कहां कहां पर कौन कौन सा पद खाली है। जब ये भरा जाएगा तभी तो पता चलेगा कौन से श्रेणी का पद था, उसी हिसाब से फिर सहायिकाओं का फिर प्रमोशन हो पाएगा ना। तो इसीलिए यहां पर आपको क्या करना है, ध्यान रखना है इस बात का। लेकिन वीडियो ज्यादातर लोग पूरा देख नहीं पाते हैं और फिर तुरंत से व्हाट्सएप पर मैसेज करने लग जाते हैं जानकारी मांगने के चक्कर में, तो उनके सवाल भी ऐसे आते हैं जो कि हम पहले से सब कुछ क्लियर कर चुके होते हैं, तो उल्टे उल्टे सवालों को हम तुरंत पहचान जाते हैं। अब इन्होंने लिखा है कि लेकिन जो है किस वेबसाइट पर होना है ये साइबर कैफे वाले भी नहीं जान पा रहे हैं, ऐसे सब उन्होंने लिखा। तो साइबर कैफे वालों से कोई मतलब ही नहीं है अभी, क्योंकि अभी जो फीडिंग होनी है, जो पोर्टल बनाया गया है उसका login I D D P O C D P O को दिया जाएगा, वही रिक्त पदों का विवरण भरेंगे, ना कि आप लोग अभी ऑनलाइन करेंगे। मैंने तब भी बोला था कि जब ऑनलाइन आप लोगों को करने होंगे तो फिर ऑल इंडिया बताएगा। अभी जो हुआ है, जितना हुआ है मैंने उतना बताया, लेकिन इंसान सुनता कुछ नहीं है, थोड़ा बहुत तीन पांच वही कहता है ना, अधूरी जानकारी हानिकारक होती है, इसीलिए पूरा देख करके जाया करें। तो यहां पर अगर देखा होता तो कोई दिक्कत इनको नहीं होती। फिलहाल फिर भी आप लोगों को धैर्य रखना है। पांच से बीस तक पोर्टल पर फीडिंग का आदेश था और वैसे भी सरकारी काम है तो जरूरी नहीं है कि जो डेट विभाग दे देगा उसी डेट में वो काम करा लिए जाएंगे। उदाहरण आप आंगनबाड़ी बहनों का प्रमोशन ही ले लो, न जाने कितने आदेश आए, न जाने कितनी बार उन आदेशों में तारीखें आई होंगी कि फला फला तारीख तक ये ये कार्य हो जाना है, लेकिन क्या हुआ अभी तक नहीं। अभी भी जो यहाँ पर नियुक्तियां सब वगैरह लेटर वेटर बटने बाकी हैं। तो अभी कितने साल गुजर गए, पांच पांच छह छह साल हो जाते तब कहीं जाकर के यहां तक पहुंच पाए। तो कहने का तात्पर्य यही है, सरकारी काम है, जो मैं कहता हूं उन शब्दों को अक्षरशः सुना करें और समझा करें। ये हवा में चीजें नहीं आप समझ पाएंगे कि बस मोटा मोटा टाइटल देखा, एक दो आवाजें सुनी, बस हो गया इधर उधर से और बस आगे पूछने। इसमें आपकी ही समस्याएं बढ़ती जाएंगी और हमारे पास इतना समय नहीं है कि हम एक खबर जो मैं बता चुका होता हूं उसी को मैं बार बार रिपीट करूं चैनल पर या किसी को भी व्हाट्सएप पर अलग से एक एक करके सबको बता पाऊं। आपके लिए तो आप अकेले हैं, लेकिन हम बताने वाले भी अकेले हैं और आपकी तरह लाखों बहनें चैनल से जुड़ी हैं, जिनमें हजारों बहनें जो हमारे पास व्हाट्सएप पर हैं और जिनमें सैकड़ों मैसेज, दो तीन सौ मैसेज तो कम से कम डेली आते ही रहते हैं और उसके अलावा सैकड़ों कमेंट्स आते हैं ऑल इंडिया पर। हमें वही पढ़ना, लाइक करना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में आप लोग अगर ध्यान से खबरों को नहीं सुनेंगे तो फिर हमारी भी दिक्कतें आप क्या करेंगे, बढ़ाएंगे।